नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं UttarPradesh की फटाफट खबरों पर। यूपी के बरेली में पड़ोसियों ने रंजिश के चलते शख्स का अपहरण किया और गांव के बाहर पेड़ से बांधकर उसको आग लगा दी, जिसके चलते शख्स की मौत हो गई है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पुलिस को मृतक के घर से एक डायरी मिली है जिसमें लिखा था कि कोई अनहोनी हुई तो पड़ोसी होगा जिम्मेदार। पुलिस पड़ोसियों की तलाश में जुटी। और वहीं पीलीभीत जिले में साधु का शव मिलने से इलाके में हड़कंप मच गया। लोगों ने पुलिस को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है और मामले की जांच पड़ताल शुरू की है। वहीं सूचना पर पहुंचे साधु के परिजनों ने शरीर पर चोट के निशान देखकर हत्या की आशंका जताई। गाजीपुर में बदमाशों ने चार साल के बालक का अपहरण कर लिया था और 40 लाख रुपए की फिरौती मांगी, जिसके बाद परिजनों ने पुलिस से पूरे मामले की शिकायत की। पुलिस ने इस मामले पर कार्रवाई करते हुए अपहरण में शामिल सात लोगों के साथ शख्स को भी सकुशल बरामद किया। उन्नाव में एक दुकान में भीषण आग लग गई, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। दुकान में आग की लपटों को देखकर आसपास के लोगों ने आग बुझाने का प्रयास किया, जिसके बाद फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर पहुंची है। कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया, लेकिन लाखों का सामान जलकर खाक हो गया। Kanpur Dehat में एक सब्जी बेचने वाले युवक के साथ गांव के दबंगों ने गाली गलौज कर मारपीट की। इतना ही नहीं बल्कि उसको तालिबानी सजा दे डाली। साथ ही वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। उस पीड़ित युवक का कसूर इतना था कि दबंगों को फ्री में सब्जी नहीं दी गई थी, जिसके बाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। दबंगों की तलाश जारी है। इगलास में पुलिस ने चेकिंग के दौरान एक युवक को पकड़ा। पकड़े गए युवक के पास से अवैध तमंचा और कारतूस जब्त किया गया है, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया, जेल भेजा। मैनपुरी में आगामी 26 जनवरी को लेकर पूरा पुलिस महकमा सतर्क है। इसी क्रम में मैनपुरी पुलिस और आला अधिकारी पुलिस बल के साथ शहर की सड़कों पर पैदल मार्च निकालकर आगे बढ़े हैं। ये पैदल मार्च शहर की विभिन्न जगहों से गुजरता हुआ शहर कोतवाली में जाकर समाप्त हुआ। साथ ही अधिकारियों ने इलाके का जायजा लिया और लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की। Kanpur Dehat में ग्रामीणों की एकजुटता और साहस के कारण रिटायर्ड पुलिसकर्मी के इकलौता बेटा अनहोनी का शिकार होने से बच गया। जहां ग्रामीणों ने बताया कि बदमाश हवाई फायर करते हुए गांव में घुसे थे। वहीं सैकड़ों की संख्या में ग्रामीणों को अपनी ओर आता देख बदमाशों ने फायरिंग शुरू कर दी और मौके से भाग गए। पुलिस जांच कर रही है। गाजीपुर में रेस ग्राउंड का शुभारंभ किया गया, जो ग्राम प्रधान निसार अहमद और अब्दुल वाजिद अंसारी द्वारा फीता काटकर किया गया। साथ ही अब्दुल वाजिद अंसारी ने कहा कि नौजवान बच्चे इस फील्ड पर अपने देश की रक्षा करने के जज्बे के साथ दौड़ लगाएंगे और सेना की भर्ती की तैयारी करेंगे। फिलहाल UP Fatafat में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।